अब दीप प्रज्वलन करेंगे। आज रामनवमी है, आज ही के दिन लगभग नौ लाख वर्ष पूर्व भगवान राम का जन्म हुआ और इसलिए आज की तिथि का नाम ही रामनवमी है। जैसे भगवान कृष्ण का अष्टमी के दिन जन्म हुआ तो कृष्ण जन्माष्टमी उन्हीं के नाम से ही वह हमारे कैलेंडर में भारतीय जो कालगणना है उसमें उसका समावेश है। ऐसे आज रामनवमी है और आज का दिन पवित्र है क्योंकि इसी दिन एक भागवत सत्ता जो लाखों वर्षों के बाद भी हमारे सामने जिनका आदर्श सदा जीवंत रहता है और उनकी मर्यादाओं का अनुसरण करके हम गौरवान्वित महसूस करते हैं, ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र का जन्म आज ही के दिन हुआ और हम आप सबको और संपूर्ण देशवासियों को रामनवमी की बधाई देते हुए, शुभकामनाएँ देते हुए इस आपके सबके जीवन का मंगल हो, राष्ट्र का मंगल हो, ऐसी कामना करते हुए आज के इस यज्ञ को स्तुति प्रार्थना उपासना के पूर्वक दीप प्रज्वलन के साथ प्रारंभ करते हैं। और आज ही के दिन भगवान के अनुग्रह से, उसी के विधान से, गुरुओं की कृपा से श्रद्धेय गुरुदेव आचार्य प्रद्युम्न जी महाराज, गुरुदेव आचार्य श्री बलदेव जी महाराज और दीक्षा गुरु श्रद्धेय स्वामी शंकर देव जी महाराज जी के अनुग्रह से, उनके आशीषों से और अपने अनन्य सखा आत्मीय अनुज श्रद्धेय ACHARYA BALKRISHNA जी और हमारे अग्रज श्रद्धेय पूज्य स्वामी मुक्तानंद जी महाराज, इन सब महापुरुषों के सानिध्य से, इन सब के स्वजनों के दिव्य आध्यात्मिक प्रेम से यह जीवन की यात्रा निरंतर हम अनंत की ओर बढ़ रही है और हम सब उस अनंत के राही इस पथ पर आगे बढ़ते जा रहे हैं। और आज मैं इन 20 वर्षों को ही देखता हूँ तो 20 वर्षों में माने जब यात्रा शुरू हुई थी तो तब मुश्किल से 20 लोग थे और आज दुनिया के 200 से ज़्यादा देशों तक, करोड़ों भाई बहनों तक यह योग AYURVEda और ऋषियों के ज्ञान का यह अनुष्ठान पहुंच चुका है। और भगवान ने इस पूरे अनुष्ठान में आ, हमें बहुत शक्ति दी और आज PATANJALI YOGPEETH विश्व का सबसे बड़ा योग और AYURVEda का केंद्र बन चुका है, देश का सबसे बड़ा स्वदेशी का केंद्र बन चुका है। स्वाभिमान का एक बहुत बड़ा वह अनुष्ठान आगे बढ़ रहा है। और विक्रम संवत 2071 के इस चैत्र मास की नवमी के दिन, और हम यदि वैदिक काल गणना के अनुसार हम अपने अतीत के गौरव को याद करते हुए हम कहें तो एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ पंद्रह वर्ष पुरानी अपनी इस पावनी संस्कृति को हम आगे बढ़ा रहे हैं। और आज यूँ तो जब जब देश में कोई प्राकृतिक आपदा आई, चाहे वो बिहार की बाढ़ थी या जो है दक्षिण में सुनामी का कहर बरपा या मुंबई में जो है शहादत देते हुए देश के सम्मान और स्वाभिमान के हमारे वीरों ने रक्षा की, हर क्षेत्र में योग AYURVEda के साथ साथ जब जब देश के लिए कोई बड़ा दायित्व निभाने का कर्तव्य हमारे सामने आया, और अभी कुछ समय पहले जब सब कुछ ली लिया था प्रकृति की लीला ने उत्तराखंड का, और उस समय उत्तराखंड में सेवा में यदि कोई सबसे पहले गैर सरकारी संस्था सामने आई तो वह PATANJALI YOGPEETH था। और देश के हजारों लाखों भाई बहनों ने एक साथ इसमें अपनी आहुतियां दी और इस यज्ञ में सबसे बड़ी आहुति राहुल बजाज जी, जिन्होंने पहले भी 50 लाख रुपए और बाद में 1 करोड़ रुपए इस अनुष्ठान के लिए अर्पित किया, उनको भी हम कृतज्ञता पूर्वक आज याद करते हैं। और अब जबकि पहले यह नारायण कोटि में PATANJALI Sewashram शुरू किया था, उत्तराखंड की आपदा में जिन बच्चों का सब कुछ छिन गया था, उनको यह महसूस नहीं होने देना चाहते थे कि उनके सर के ऊपर माता-पिता का हाथ नहीं, अपितु उनको माता-पिता जैसा स्नेह, शिक्षा और संस्कार और उनके भविष्य की सारी चिंता PATANJALI YOGPEETH ने अपने हाथों में ली। और श्रद्धेय बालकृष्ण जी महाराज जी ने इसमें सबसे बड़ी पहल की। एक बार श्रद्धेय ACHARYA BALKRISHNA जी का भी हम कृतज्ञता पूर्वक उनकी सेवा के लिए, उनके तप पुरुषार्थ के लिए अभिनंदन करते हैं। और आज यह नारायण कोटि में तो तब तक चलेगा जब तक कि यहाँ पूरा भवन निर्माण का कार्य नहीं हो जाता। आज PATANJALI Sewashram का भूमि पूजन का यह कार्यक्रम रखा है और थोड़े ही दिनों में PATANJALI Sewashram बहुत ही भव्य और दिव्य रूप में यहाँ बनकर के तैयार हो जाएगा। यहाँ नीचे मंदाकिनी बह रही है कलकल करती हुई, और इतना सुंदर दृश्य शायद इस पूरे पहाड़ी क्षेत्र में कहीं-कहीं होगा। श्रद्धेय मुक्तानंद जी महाराज मुझसे कह रहे थे कि अभी तक PATANJALI YOGPEETH के जितने भी आश्रम हैं उनमें सबसे बढ़िया भूमि यह PATANJALI Sewashram की है।
तो यहाँ ये मंदाकिनी का पावन प्रवाह, चारों ओर ये पर्वतमालाएं और इन सब के बीच में उपवरे गिरीणाम संगमे च नदी नाम धिया विप्रो अजायत। ऐसी जो कल्पना हमारे ऋषियों ने वेदों में की, उसका मूर्त रूप यहाँ Patanjali Sewashram के इस भूमि पूजन पर हम देख रहे हैं। और यहाँ Patanjali Sewashram में आपदा पीड़ित बच्चे जो अब PATANJALI YOGPEETH परिवार के अभिन्न हो चुके हैं, वो तो यहाँ पर शिक्षा और संस्कार पाएंगे ही। Patanjali YOGPEETH के जितने भी हमारे इस निश्रेयस के मार्ग पर चलने वाले भाई बहन हैं, जब उनको कभी एकांत की इच्छा होगी गहरी साधना करने की, तो वो भी यहाँ पर आकर के अपने ही उस साधना को, अपने उस आध्यात्मिक संकल्प को यहाँ पूरा कर सकेंगे। ऐसी कुछ रचना श्रद्धेय ACHARYA BALKRISHNA जी यहाँ जरूर करेंगे और हमारे लिए भी जरूर एक झोपड़ी यहाँ पर बनाएंगे। तो यह Patanjali Sewashram इन अनाथ बच्चों को तो हम कभी अनाथ इनको कहा ही नहीं हमने। इनको जब भगवान का, जब जो सारी दुनिया का नाथ है, जब उसके आशीष हमारे शीश पर हैं तो हम अनाथ कैसे हो सकते हैं। और इन सब बच्चों को अप, अपने ही स्वजनों के रूप में हमने स्वीकार किया है और ये बच्चे अत्यंत प्रसन्न हैं, आज और भी ज़्यादा प्रसन्न हैं और इन बच्चों में बहुत हौसला है। इनके लिए भी एक बार बहुत बहुत अभिनंदन है। पिछले दिनों जब कंपटीशन हुए तो मुझे पता लगा कि कंपटीशन में भी प्रथम स्थान इन बच्चों ने प्राप्त किया। योगासन की प्रतियोगिता हो और पढ़ाई में भी ये बच्चे बहुत होशियार हैं। भाई कपिल जी और हमारे स्वामी अभयानंद जी, वो भी यहाँ खूब सेवा दे रहे हैं। एक बार इनका भी खूब खूब अभिनंदन है। और वहाँ पर जो स्कूल है, हमारे भाई राणा जी, क्या नाम है, लखपत राणा जी, उन्होंने भी इन बच्चों के साथ में खूब सेवा की है। जो जो इन भाई बच्चों की सेवा में लगे, एक बार सबका बहुत बहुत अभिनंदन है। और हम रात भर चल करके फिर जो है इधर पहुंचे, श्रद्धेय आचार्य श्री का आदेश था और यहाँ से फिर हमें प्रस्थान करके और मुरादाबाद और फिर अमरोहा आगे बढ़ना है। तो आज रामनवमी को कोई ना कोई बड़ा आयोजन पिछले कई वर्षों से Patanjali YOGPEETH में होता रहा है। Patanjali YOGPEETH का उद्घाटन भी चाहे वो प्रथम चरण या द्वितीय चरण का अनुष्ठान था, और भी जितने भी बड़े अनुष्ठान सेवा के चल रहे हैं, उनके शिलान्यास या लोकार्पण का कार्यक्रम पतन जो है रामनवमी को रखा जाता था और इस बार यह बहुत बड़ा अवसर है कि रामनवमी के दिन Patanjali Sewashram की नींव रखी जा रही है, उसका भूमि पूजन किया जा रहा है। एक बार पुनः इस Patanjali Sewashram की भूमि पूजन के अवसर पर रामनवमी के दिन आप सबको और वो करोड़ों करोड़ों भाई बहन जो देश और देश की सीमाओं से बाहर पूरे विश्व पटल पर रहते हैं, जिनकी जड़ें भारतीय परंपराओं से जुड़ी हैं, उन सबको रामनवमी की बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं।